बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, C S six zero seven artificial intelligence के lecture number 14 एंड 15 में वेलकम। आज हम दो लेक्चर एक साथ करेंगे, lecture number 14 एंड 15। 16 17 इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि 16 एंड 17 का जो है वो एक अलग कंसेप्ट है और लेक्चर नंबर 14 का जो कंसेप्ट स्टार्ट हो रहा है, यानी जो टॉपिक स्टार्ट हो रहा है वो एंड lecture 15 पे हो रहा है। सो इसलिए हम दो दो lectures करके करें ताकि लेंथी भी ना हो, जल्दी से कम वक्त में हमारा जो लेक्चर जो है वो कवर हो जाए। अच्छा, जो लेक्चर नंबर 14 है इसका कंटेक्ट जो है वो 17 से भी है। आ, किस तरह से है कि देखिए यहाँ पर हमारे पास टॉपिक है knowledge representation and reasoning है, तो 14 15 में knowledge representation फुल डिस्कस है, Reasoning का जो टॉपिक है वो 16 17 में डिस्कस है। सो, अगर आप knowledge representation and reasoning का कंसेप्ट एक ही बार क्लियर करते हैं, लाइक आपको पता है कि knowledge representation and reasoning क्या है और हमें इन lectures में करना क्या है, तो आपके लिए हर टॉपिक बहुत आसान होगा आपके लिए समझना उसको और उसको माइंड में रखना। और अगर आप स्टार्ट आपको पता ही नहीं कि knowledge representation क्या है और Reasoning क्या है, तो आप इस पूरे lectures को नहीं कर सकते। सो हम स्टार्ट कर रहे हैं तो इसको अच्छे से समझना। मैं कंसेप्ट आपको फुली उर्दू में एक्सप्लेन करूँगी ताकि आपको अच्छे से जो है वो माइंड में रहे चीज़ें, आपके फाइनल टर्म तक या आपके मिड टर्म तक आपको चीज़ें याद रहें। सो हम स्टार्ट करते हैं knowledge representation. देखिए knowledge representation से पहले मैं आपको बता दूं कि Artificial Intelligence में क्या है कि हम मशीन को इंटेलिजेंस बनाते हैं, हम मशीन के अंदर knowledge फिक्स करते हैं, क्योंकि मशीन तो आपको पता है खुद उनके अंदर कुछ भी नहीं होता, वो तो खाली होती हैं, वो इंसान का knowledge जो होता है सारा हमारा जो हमारे पास जो knowledge होता है वही उनके अंदर फिक्स किया जाता है। तो Artificial Intelligence जो मशीन को हम इंटेलिजेंट बनाने के लिए knowledge यानी ह्यूमन बींग्स जैसे knowledge इकट्ठा करता है या कलेक्ट करता है knowledge, वो कहाँ से करता है कलेक्ट? उसके बाद जो फैक्ट्स होते हैं, उसके बाद जितनी स्किल्स होती हैं, जितना उसको 16 साल या 17 साल का एक्सपीरियंस होता है knowledge का, अपने स्टडी का, वो सारा जो एक्सपीरियंस होता है वो सारा किस में आ जाता है, वो इसी knowledge के टॉपिक में आ जाता है कि ये इसका knowledge है। लेकिन जब उसके उस knowledge को यूज़ करने का टाइम आ जाता है, यानी रिप्रेजेंट करने का टाइम आ जाता है, ठीक है, जब उस knowledge को आप प्रेजेंट करते हो तो कैसे करते हो, वो सारा टॉपिक Reasoning में आ जाता है। Reasoning में कैसे आ जाता है कि Reasoning की सिंपल डेफिनेशन क्या है कि knowledge of processing, processing of knowledge या knowledge ऑफ प्रोसेसिंग, कि knowledge को प्रोसेस करना है। प्रोसेस कैसे करना है, लाइक हम डेली लाइफ से एग्जांपल लेके इसको अच्छे से समझते हैं कि आपके पास एक 50 मंजिला एक बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग के ऊपर आप खड़े हो और आपके पास ये knowledge है कि अगर आप इस बिल्डिंग से नीचे गिर जाते हो या ख़ुद को मतलब ख़ुद ही सुसाइड करते हो इस बिल्डिंग से, तो आप ज़िंदा नहीं बचोगे, ये आपके पास knowledge है। अब क्या करना, अगर तो आप knowledge का यूज़ करते हो यानी अपने इंटेलिजेंस का यूज़ करते हो, आप छलांग नहीं लगाते, वहाँ से सुसाइड नहीं करते, तो इसका मकसद है, इसका मतलब है कि आपने इंटेलिजेंस का यूज़ किया और आपने अपनी जान को बचा लिया। लेकिन अगर आप इंटेलिजेंस का यूज़ नहीं करते और आप वहाँ से छलांग लगा देते हो या सुसाइड करते हो तो आपका कुछ भी नहीं बचेगा। सो यही सेम एग्जांपल जो है वो knowledge representation and reasoning में आ जाती है।
अब ये तीनों चीज़ें देखें, knowledge representation and reasoning, ये तीनों चीज़ें अब आपने क्या करनी है, अपने Artificial Intelligence यानी मशीन के अंदर फिक्स करनी है। knowledge भी, Representation और Reasoning, इनको मशीन के अंदर डाल, डालना है, क्योंकि मशीन आपको पता है ना खुद काम नहीं करती। हम जो उसको कहेंगे, हम जो उसको देंगे, उसके अंदर जो फिक्स करेंगे उसी के बरक्स वो काम करेगी। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो knowledge representation इसके अंदर आप स्टोर करेंगे वो कौन सी हो, वो जब आप राइट टाइम आए ना, जब आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वो knowledge उसको अंडरस्टैंड करें, यानी उसके अंदर आप ऐसा knowledge फिक्स करें जब आप खुद लिखेंगे तो उसको वो अंडरस्टैंड करें मशीन के, आपने अंदर इसके अंदर ये ये फिक्स किया था, इसको हमने इस तरह से रिप्रेजेंट करना है। सो, इसकी एग्जांपल में मैं आपको बता देती हूँ, जैसे हम प्रोग्राम लिखते हैं तो हम कोड राइट करते हैं, प्रोग्राम के लिए कोड लिखते हैं। अगर उस कोड में हम लाइक कोई मिस्टेक करते हैं, वो अगर सिंटैक्स एरर होता है या फिर सेमेंटिक एरर होता है, कोई भी एरर करते हैं, तो क्या होता है कि हमें मशीन जो है वो सोल्यूशन नहीं देती। क्यों नहीं देती? क्योंकि उसके अंदर फिक्सिंग ही इस चीज़ की नहीं हुई, उसके अंदर गलत काम की फिक्सिंग नहीं हुई, तो आपको वो कैसे गलत चीज़ का रिजल्ट देगी। जब तक आप अपने सिंटैक्स एरर को ठीक नहीं करते तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलता, आपको एरर मिलता है। जब आप उसको ठीक करते हो, जो इसके अंदर फिक्स होता है उसी लिहाज से उस कोड को फिक्स करते हो, तो आपको जो है वो रिजल्ट मिल जाता है। So basically knowledge representation and reasoning, hopes हो कि आपको समझ आ गई होगी कि हमने अब करना क्या है, कि मशीन के अंदर knowledge डालने की बात कर रहे हैं कि मशीन के अंदर हम कैसे knowledge डालेंगे। अब देखें मशीन के अंदर हम समझ गए कि knowledge representation reasoning क्या है। अब उसी knowledge को, इसी पूरे knowledge को जब आप रिप्रेजेंट करते हो तो ये इसका एक तरीका नहीं होता, उसके बहुत से तरीके होते हैं। वो तरीके मैंने आपको यहाँ मेंशन कर दी जो हम पूरे लेक्चर में डिस्कस करेंगे। उसमें पहला तरीका जो है वो है लॉजिक, दूसरा है रूल्स, तीसरा है सेमेंटिक नेटवर्क, चौथा है फ्रेम्स और पांचवा है script. इनकी मदद से होता है। लॉजिक में सिंपली आपको याद रखना होगा, जिसको फैक्ट्स कहते हैं, ट्रू एंड फॉल्स का सिस्टम होगा। रूल्स में आपने इफ़ और देन, इन दो तरीकों को यूज़ करना है। उसके बाद जो है यानी इफ देन की कंडीशन को यूज़ करके हमने इसको दे के काम करना है। सेमेंटिक नेटवर्क के अंदर आपने ग्राफ की मदद से काम करना है। फ्रेम्स में आपने स्लॉट्स एंड फिलर की मदद से काम करना है और script के अंदर आपने फुल मूवी जो है वो यानी फुल एक डिसीजन या स्ट्रक्चर जो है वो एंड कर देना है या इंटर कर देना है। सो ये है knowledge representation जिसकी मदद से ये काम करेगी, ये वो चीज़ है। इसको हम पूरे लेक्चर में बारी बारी डिस्कस करेंगे, लेकिन इसको याद रखने के लिए आपको ये कंसेप्ट सामने रखना होगा अपने। अब देखिए knowledge representation पर बात कर ली हमने, अब हम Artificial Intelligence की साइकिल की तरफ आते हैं कि कैसे ये वर्क करता है। तो साइकिल में देखें सबसे पहले है परसेप्शन, फिर है लर्निंग, फिर है के आर जिसको knowledge representation बोलते हैं जो आपके एम सी क्यूज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, फिर है Reasoning, फिर है प्लानिंग, फिर है एग्जीक्यूशन। ये स्टेप है, ये एक लाइफ साइकिल है जिसकी मदद से हमने ये वर्क करना है, पूरा सिस्टम के अंदर इस तरह से एंटर करना है। तो देखें यहाँ पर इसको डॉटेड लाइन से शो किया गया है जिसमें knowledge representation और Reasoning आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि पूरे लेक्चर में पूरे मशीन के अंदर ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, knowledge का रिप्रेजेंट करना और Reasoning। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इसी की ये कम, ये सही होगा तो उसके बाद प्लानिंग खुद ब खुद ठीक हो जाएगी, एग्जीक्यूशन खुद ब खुद ठीक होगी। अगर तो आप यही ठीक नहीं करते तो फिर वो प्लानिंग और एग्जीक्यूशन वाला सारा काम ही डिस्टर्ब होगा। सो इस पे फोकस करना है। हम आज पूरे लेक्चर में इसी को डिस्कस करेंगे, इसी को स्टडी करेंगे कि क्या चीज़ होती है ये और क्या नहीं।
सो देखिए स्टार्ट में यहाँ पर कि इसका जो पूरा साइकिल है वो पहले प्रिसेप्शन चलता है। प्रिसेप्शन का मतलब क्या हुआ कि जब भी कोई चीज़ हमारे पास आती है तो हम उसके बारे में प्रिसेप्ट करते हैं, सोच सोचते हैं और फिर हमारे पास लर्निंग करते हैं उससे रिलेटेड, फिर हमारे पास वो knowledge representation and reasoning वाला टॉपिक आ जाता है, फिर उसके बाद हम प्लानिंग करते हैं, फिर एग्जीक्यूशन होती है। ये स्टेप पूरे यानी फॉलो होते हैं या चलते हैं सीक्वेंस से। ये एम सी क्यूज़ के लिए, शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट स्टेप देखें, ये फॉलो करने के बाद क्या करना है हमने, knowledge and its types. अच्छा, वो जो रूल्स वाला टॉपिक है ना, जैसे हमने कहा था कि knowledge को रिप्रेजेंट करने के बहुत से तरीके हैं, उनको हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम knowledge को भी देख लेते हैं कि उसकी भी बहुत सी टाइप्स होती हैं। उसके आपके पास जो आपके सामने है वो पांच टाइप्स हैं। फर्स्ट है procedural knowledge, declarative knowledge, meta knowledge, heuristic knowledge और स्ट्रक्चरल knowledge. ये जो पांच टाइप्स हैं इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इनको हम एक एक लाइन में समझ लेते हैं। कैसे समझेंगे? देखिए, प्रोसीजर knowledge कौन सा knowledge होता है? प्रोसीजर knowledge वो knowledge होता है कि कोई भी काम आपके पास है, आपने स्टार्ट करना है कि काम आपने करना कैसे है, can describe how to do things, आपने चीज़ों को कैसे करना है। लाइक like आप एक कार ड्राइवर नहीं हो, आपको कार ड्राइव करने के लिए दी जाती है, तो पहला प्रोसीजर knowledge आपके पास क्या है कि आपने इसको कैसे ड्राइव करना है, स्टेप बाय स्टेप आप सारे प्रोसीजर को फॉलो करोगे। सेकंड ये होता है प्रोसीजर knowledge. नेक्स्ट है डिक्लेरेटिव knowledge. इसके अंदर आपने ऑब्जेक्ट को डिस्क्राइब करना था। ऑब्जेक्ट को डिस्क्राइब करने का क्या मतलब है कि लाइक इसकी डेली लाइफ से एग्जांपल ले कि आप वेदर को देखकर आप बता सकें कि आज धूप होगी या आज बारिश है या आज कैसा मौसम होगा। सो ये होता है डिक्लेरेटिव knowledge. उसके बाद है meta knowledge. Meta knowledge same उसी तरह जिस तरह हम मेटा डाटा की तारीफ़ करते हैं या उसकी डेफिनेशन देखते हैं तो हम कहते हैं कि डाटा अबाउट डाटा जो होता है वो मेटा डाटा कहलाता है। तो इसी तरह मेटा knowledge क्या है, knowledge about knowledge जो होता है वो आपका पास मेटा knowledge हो गया। ह्यूरिस्टिक knowledge कौन सा होता है? ह्यूरिस्टिक knowledge वही knowledge है जो आप जो हमने स्टार्ट में एक एग्जांपल देखी थी cs607 में कि वो रैट को जो है वो पनीर के टुकड़े की स्मेल आती है तो उस स्मेल की मदद से वो जो है अपने मंजिल तक पहुंच जाता है। ह्यूरिस्टिक knowledge आपके पास वो knowledge होता है जहां आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि यहाँ ये चीज़ इस जगह करेक्ट हो सकती है। लाइक आप एक सहराई सहरा में खड़े हो और आप सहरा में खड़े हो जहाँ वहाँ से सामने आपको दरख्त दरख्त नज़र आ रहे हैं, तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो ना कि ये जो दरख्त है यहाँ पे जंगल जो है यहाँ से आगे जंगल स्टार्ट हो रहे हैं। सो इसलिए ये ह्यूरिस्टिक knowledge जो है इसको शैलो knowledge भी बोलते हैं, यानी आपको एक साया मिल जाता है या एक राह मिल जाती है, एक रास्ता मिल जाता है आपको, उस पर चल के आप फॉलो करते हो, आपका काम हो जाता है। फिर आपके पास है स्ट्रक्चरल knowledge. स्ट्रक्चरल knowledge कौन सा होता है? देखिए स्ट्रक्चर नाम से पता चल रहा है कि जो रिलेशनशिप आपको पूरे डिस्क्राइब करता है, ये बताता है कि कौन सी चीज़ कैसे बनी है, ये पूरे स्ट्रक्चर knowledge के अंदर आ जाती है। होप सो कि knowledge की जो टाइप्स हैं वो आपको समझ आ गई होंगी अच्छे से कि कौन कौन सी टाइप्स है और उनका मकसद क्या है। सो यहाँ पर ये कंसेप्ट आपने क्लियर करना है। नेक्स्ट देखिए आपके पास जो टॉपिक है ये आपके पास डायग्राम भी दी हुई है, इससे भी आप अच्छे से समझ लेंगे। ये आपके पास knowledge है, knowledge के सारी टाइप्स एक्सप्लेन हैं और कौन कौन सी knowledge जो टाइप्स हैं वो क्या काम करती हैं वो अभी आपको मेंशन है सारी जो मैंने आपको बता दी है ऑलरेडी।
अब देखें टुवर्ड Representation, Representation कैसे कर, रिप्रेजेंट करना है किसी चीज़ का आपने बयान करना है, सामने रखना है, तो किस तरीक़ों से आप कर सकते हैं, किन किन तरीक़ों से। उसके भी तीन तरीके बताए हुए हैं। कौन कौन से? एक है पिक्चर्स एंड सिंबल की मदद से आप कर सकते हैं, दूसरा है ग्राफ एंड नेटवर्क की मदद से, थर्ड वन है नंबर्स की मदद से आप कर सकते हैं। सो वेरी सिंपल, यहाँ पे पूरी पूरी जो है वो डिटेल्स लिखी हुई, आप इसको छोड़ दें, मैं आपको यहाँ बताती हूँ। देखिए pictures and symbols, pictures and symbol में क्या होता है कि आपके पास आप डायग्राम बनाकर आप बता देते हैं। लाइक आप एक डायग्राम ड्रा करते हैं, उसमें आप मदर भी, मदर की पिक्चर, फादर की पिक्चर, फैमिली पूरी की डायग्राम ड्रा करते हैं और फिर हम उस पिक्चर से अंदाज़ा लगाते हैं कि इस पिक्चर में क्या क्या हो रहा है। जैसे आपने देखा होगा छोटे क्लासेस के में इंग्लिश की बुक्स में अक्सर होता है कि पिक्चर डिस्क्रिप्शन दी होती है, ऊपर पिक्चर देते हैं, स्टूडेंट बच्चे क्या करते हैं उसको देख कर डिस्क्राइब करते हैं कि इस पिक्चर में ये चीज़ हो रहा है, ये काम हो रहा है, ये काम हो रहा है। तो ये होता है basically picture and symbol description होती है पूरी, उसके पिक्चर एंड सिंबल की मदद से आप रिप्रेजेंट करते हो चीज़ों को। फिर उसके बाद है graph and network. Graph and network की मदद से चीज़ों को रिप्रेजेंट करना, लाइक आपने डायग्राम बनाकर ग्राफ की मदद से यानी ग्राफ पे ड्रा कर दिया। जैसे हम इसके एग्जांपल जो है वो ले सकते हैं कि आपके पास एक यही ये देखिए यहाँ पर आप ऊपर एक ग्राफ ड्रा है, उसमें आप देख सकते हैं कि ग्राफ को कैसे ड्रा किया गया और उससे आप जो है वो पूरे नेटवर्क को, पूरे सिस्टम को समझते हो। नंबर्स को सिस्टम के अंदर जो है वो ज़ीरो वन की जितने भी नंबर्स की मदद से आपका काम हो रहा था ये उसमें आ जाता है। सो रिप्रेजेंट करते हैं आप तीन तरह से रिप्रेजेंट करते हैं चीज़ों को, वो तीनों चीज़ें हम देख चुके हैं कि कैसे आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। ग्राफ वाला स्टेप जो है आप कोई भी ग्राफ करते हो, लाइक आप वही एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे हम ड्राइव करते हैं तो सबसे पहले हमने ग्राफ बना के बताया कि हमने क्या करना है, गाड़ी को ओपन करना है, फिर उसके बाद इंसर्ट करनी है, की इंसर्ट करनी है, फिर हमने सीट पे जो है बैठना है, फिर हमने फलां काम करना है, फलां, यानी सारे जो स्टेप है ना वो ग्राफ की फॉर्म में आपके पास हो और आप उसको फॉलो करते रहें। सो ये इस तरह से काम होता है। तो ये उनकी Representation सारी बताई हुई है, ठीक है, कैसे काम करना है ये आपके पास ग्राफ की मदद से सारे बताए हुए, सारी चीज़ें जो हमने डिस्कस की है वो यहाँ पर हैं। अच्छा, इसको पूरा समझने के लिए यहाँ पर देखें आपके पास एक पिक्चर दी हुई है जो एक फैमिली पिक्चर है, जहाँ पर देखें आप यहाँ पर दो, आप इनको कपल कह सकते हैं, ये कपल है आपके पास और ये इनकी डॉटर ही होगी। तो इसकी मदद से आप देखें, इस डायग्राम की मदद से आप इसको कैसे ग्राफ में कन्वर्ट करेंगे। उसके लिए ये है आपके पास कि फैमिली का ग्राफ एक तारिक है यानी वो फादर, और दूसरी आयशा उसकी मदर है, और ये मोना उनकी बेटी है या डॉटर आप कह सकते हैं, ठीक है। सो ये आपने ग्राफ की मदद से कर दिया। अब अगर इनको आप वर्ड में डिस्क्राइब करना चाहो तो कैसे करोगे? Tariq is a Mona father और Ayesha is a Mona mother, और मोना कौन है, वो है तारिक और आयशा की जो है वो डॉटर है। सो इनको इन तरीक़ों से आप अब देखिए, अब अगर आप इसको समझेंगे तो अब ग्राफ को देखेंगे तो भी आप बात को समझ जाएंगे, इस पिक्चर को देखेंगे तो बात को समझ जाएंगे। अगर तो आप डिस्क्रिप्शन में देखते हैं यानी पूरे डिटेल्स में देखते हैं डिस्क्राइब कैसे किया हुआ है, फिर भी आपको बात को समझ जाएंगे। अब आपके पास आ रहा है फैक्ट्स। देखिए फैक्ट्स में हमने पहले देखा था ना, फैक्ट्स जब हमने डिस्कस किया था कि हमने कौन कौन से रूल्स फॉलो करने हैं, तो फैक्ट्स में हमने बताया था कि हमने फैक्ट्स, फैक्ट्स के अंदर कैसे काम करना होता है। फैक्ट्स में आपने बताना होता है यानी लॉजिक को यूज़ करना होता है, जिसमें आपके पास ट्रू एंड फॉल्स आ जाता है। वो आपके फैक्ट्स में आ रहा था कि ट्रू और फॉल्स के तरीकों को आपने यूज़ करना है। तो ट्रू और फॉल्स के तरीकों को कैसे यूज़ करना है, अब ये जो फैक्ट्स है ना आपके पास, इसको आपने इन इनसे समझना है कि ये आपके पास क्या है। इसको बेसिकली हम कहते हैं बेसिक ब्लॉक ऑफ knowledge. जो फैक्ट्स होता है आपके पास बेसिक ब्लॉक ऑफ knowledge होता है और इसके अंदर प्रपोजिशन यूज़ होते हैं। लाइक आपके पास है it is raining, I have an umbrella, I will go to school. तीनों जो है वो ट्रू हैं या फॉल्स हैं, यानी ट्रू और फॉल्स में आपको आंसर करना होगा, ठीक है। इस चीज़ को अपने माइंड में रखना है। लाइक डिक्लेरेटिव knowledge का यूज़ करना है आपने। डिक्लेरेटिव knowledge कौन सा है कि अगर जैसे हमने पीछे डिस्कस किया कि वेदर जो है वो वेदर को देखकर आपका अंदाज़ा लगाना कि वेदर देख के आप बताएं कि मौसम कैसा होगा कैसा नहीं, ये फैक्ट्स के अंदर आप करते हो। बेसिकली फैक्ट जो होता है वो आपके पास बेसिक knowledge होता है, यानी knowledge के एक बेसिक ब्लॉक होते हैं जिसके अंदर आप डिक्लेरेटिव knowledge को जो है वो रिप्रेजेंट करते हो, प्रपोजिशन को यूज़ करते हो। सो आगे देखें इसी फैक्ट्स की आगे टाइप्स हैं आपके पास, कितनी टाइप्स हैं उसमें पहले है सिंगल वैल्यूड और मल्टी मल्टीपल हैं। सिंगल में क्या है कि सिंगल जो है, सिंगल के अंदर लाइक आपके पास एक एक मैन है और आप बता रहे हो कि उसके आई कलर जो है वो कैसा है, ब्लैक है या ब्राउन है, कौन सा कलर है, वो उसका सिंगल वैल्यू है। मल्टीपल क्या होगा कि आप बताओ कि उसके पास इतने घर हैं, इतने मकान हैं, इतनी कार्स हैं, दिस एंड दैट, ये आपके पास सिंगल और मल्टी का कंसेप्ट है। और उसके बाद अनसर्टन फैक्ट्स, अनसर्टन फैक्ट्स आपके पास कौन से होते हैं? अनसर्टन फैक्ट्स वो फैक्ट्स होते हैं लाइक आप ड्राइव कर रहे हो, गाड़ी ड्राइव कर रहे हो या बाइक पे हो, तो आपकी गाड़ी अचानक से रास्ते में ख़राब हो जाती है और अब आपको नहीं समझ आ रही कि इसके अंदर कौन सा मसला है, तो ये आपके अनसर्टन इंफॉर्मेशन या फैक्ट्स में आ जाता है। फिजी फैक्ट्स आपके पास कौन से होते हैं? फिजी फैक्ट्स में सेम सिंपल आप ये कह सकते हो कि आपके पास एक बुक है या आपके सामने एक बुक रखी गई है और आप नहीं उसका क्लियरली बता सकते हो कि इसकी वेट जो है वो लाइट है या हैवी है, दिस एंड दैट्स, ये इस फैक्ट में आ जाते हैं। फिर उसके बाद है ऑब्जेक्ट, एट्रीब्यूट्स, वैल्यू, ट्रिपल्स। अब ये देखिए ऑब्जेक्ट, एट्रीब्यूट, वैल्यूज, नाम से पता चला कि इसको आप ओ ए वी भी कह सकते हो। ये एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि ओ ए वी स्टैंड, और फिर आपने बताना होता है कि ऑब्जेक्ट, एट्रीब्यूट, वैल्यू। इसमें आपने ऑब्जेक्ट भी बताने होते हैं, एट्रीब्यूट्स भी बताने होते हैं, वैल्यू भी बतानी होती है। सो सिंपल आप यहाँ पे देखें ऑब्जेक्ट आपके पास अली है, अली का आई कलर जो है वो उसके एट्रीब्यूट्स में आ रहा है और वैल्यू जो है उसकी ब्राउन है, ठीक है। सो यहाँ पर आपने इस तरह से आप मज़ीद और एग्जाम्पल भी ले सकते हैं। अभी इसी ओ ए वी को आप ग्राफ में भी एक्सप्लेन कर सकते हो और इसको डिस्क्राइब भी कर सकते हो। फिर आपके पास जो है वो रूल्स आ रहे हैं। अब रूल्स में हमने स्टार्ट में बात क्या की थी कि रूल्स में आपने क्या बताना होता है, रूल्स के अंदर जब आप काम कर रहे हो तो इफ़ और देन को आपने यूज़ करना है, यानी इनको यूज़ करके आपने काम करना है। तो रूल्स जो है वो knowledge को रिप्रेजेंट करने की एक और वे है या दूसरा तरीका, जो दूसरा स्टेप है वो रूल्स का था। उसमें क्या है कि rules is another form of knowledge representation. इसको रिप्रेजेंट कैसे करना है, दो तरीके से करना है। पहला है कंपोनेंट ऑफ अ रूल और दूसरा है कंपाउंड रूल्स, यानी कंपोनेंट और कंपाउंड। कंपोनेंट के अंदर आपने प्रीमिसेस और कंक्लूजन को ऐड करना होता है। प्रीमिसेस और कंक्लूजन क्या होती हैं, देखें यहाँ पर है प्रीमिसेस इफ वाला पार्ट होता है और कंक्लूजन देन वाला पार्ट है। देखें अब उसी वो जो पहले जो हमने एग्जाम्पल बताई थी ना कि इट इज़ रेनिंग, तो वो इट इज़ रेनिंग था, इफ इट इज़ रेनिंग ये प्रीमिसेस है आपका, then I will I will not go to school, then मैं स्कूल नहीं जाऊँगा, अगर बारिश हो रही है तो मैं स्कूल नहीं जाऊँगा।
इफ़ और देन आपने यूज़ किया, ये आपके पास है component of a rule, rule का कंपोनेंट जिसमें प्रीमिसेस और कंक्लूजन है। यहाँ देखें इट इज़ रेनिंग, ये आपके पास प्रीमिसेस है, कंक्लूजन क्या है, I will not go to school. इसी तरह अगर कंपाउंड में देखें तो कंपाउंड में क्या करना है, इसी इफ़ और देन के मिड में, यानी इस इफ़ के बाद आपने एंड और आर को यूज़ करना है, कंजक्शन वगैरह को यूज़ करना है, एंड को यूज़ करना है या आर का यूज़ करना है, वो होता है कंपोनेंट रूल्स। यहाँ पर देखें कि इसमें मल्टीपल प्रीमिसेस में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप कहें कि वही जो सेम अकबर कि if it is raining and I have an umbrella, अगर तो बारिश भी है और मेरे पास अम्ब्रेला भी मौजूद है, then I will go to school, then मैं स्कूल जाऊँगी। सो, ये आपके पास हो गया कंपाउंड रूल्स। होप सो कि इसकी समझ आ गई। ये इंपॉर्टेंट एक कंसेप्ट है, component of a rule and compound rules. ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकते हैं। सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि यहाँ पर जो कंपोनेंट ऑफ अ रूल में इफ देन का यूज़ करना है आपने, और जो कंपाउंड रूल्स हैं उसके अंदर आपने एंड कंजक्शन वगैरह यूज़ करने हैं, एंड और वगैरह यूज़ करके क-, फिक्रे को जो है वो कंप्लीट करना है कि आपको सोल्यूशन भी मिल जाता है। नेक्स्ट देखिए आपके पास टाइप्स रूल्स की कुछ टाइप्स आ रही हैं। टाइप्स में आपके पास क्या है, सबसे पहले कंपोनेंट ऑफ अ रूल्स, जो रिलेशन टाइप्स ऑफ रूल में, सॉरी आपके पास सबसे पहला जो रूल है वो रिलेशनशिप आ रहा है, ठीक है। रिलेशनशिप में क्या है आपके पास, देखें रिलेशनशिप, रिकमेंडेशन और डायरेक्टिव हैं। उसके बाद कौन सा है, डायरेक्टिव के बाद है डायरेक्ट वेरिएबल रूल्स हैं, और वेरिएबल रूल्स के बाद अनसर्टन रूल्स हैं, मेटा रूल्स हैं और रूल्स स्टेट्स हैं। ये सारी चीज़ें आ रही हैं, इसको हम बारी बारी डिस्कस करते हैं। तो देखिए टाइप्स ऑफ रूल्स में जो पहला है वो रिलेशनशिप है। रिलेशनशिप में क्या है कि इफ़ और देन का आपस में रिलेशनशिप हो गया, ठीक है। इफ़ और देन का रिलेशनशिप ये एक रूल्स है जिसको आप यूज़ करते हो डायरेक्ट वे से, ये आपके पास रूल्स में आ रहा है। फिर रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशन में क्या है कि आपको रिकमेंड भी किया जाता है कि if it is raining then bring an umbrella, कि अगर बारिश है तो आपको रिकमेंड किया जा रहा है ना कि आप अम्ब्रेला लेकर आएँ। लेकिन ऊपर देखें रिलेशनशिप के अंदर आपको रिकमेंड नहीं किया जा रहा और रिकमेंडेशन में आपको रिकमेंड किया जा रहा है। और डायरेक्टिव में क्या है, उसमें आपको बताया जाए अगर बारिश है और आपके पास अम्ब्रेला नहीं है तो फिर आप वेट करें कि आप बारिश रुक जाए। यानी इन एग्जाम्पल की मदद से आप इन चीज़ों को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। होप सो कि इसकी समझ आपको आ गई होगी। देखिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, रिकमेंडेशन में हम रिकमेंड करते हैं चीज़ों को कि अगर रेनिंग है तो आप अम्ब्रेला ले जाओ। डायरेक्टिव में हम कहते हैं अगर रेनिंग बारिश भी है आपके पास अम्ब्रेला नहीं है, अम्ब्रेला भी नहीं है, तो फिर आप ये काम करें कि बारिश के रुकने का इंतज़ार करें, ठीक है। ये दोनों एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। फिर वेरिएबल रूल्स, यहाँ पे सभी रूल्स को अप्लाई करना है, उस रूल्स को आप जो है वो कुछ रूल्स को जो है आप पैटर्न मैचिंग रूल्स भी आप कह सकते हो। रूल्स को आपने कैसे मल्टीपल ऑब्जेक्ट पे जो अप्लाई करना है, जैसे वेरिएबल्स हैं आपके पास, X is a variable rules, ये सारे आपने बताने होंगे। अनसर्टन रूल्स के अंदर क्या है, अनसर्टन रूल्स के अंदर आपने बताना है कि if you have never won a match, अगर आपने मैच कभी नहीं जीता तो आप इस वक्त भी मैच नहीं जीत सकते, ठीक है। ये अनसर्टन रूल्स होते हैं। और मेटा रूल्स कौन से होते हैं, मेटा रूल्स आपके पास वही रूल्स होते हैं जो आपके रूल्स को मजीद डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। यानी जैसे मेटा डाटा था, पहले भी हमने डिस्कस किया कि मजीद चीज़ों को डिस्क्राइब करना मेटा रूल्स के अंदर आ जाता है। सो यहाँ तक ये इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट टॉपिक जो हमारे पास है वो सेमेंटिक नेटवर्क्स हैं।
तो सेमेंटिक नेटवर्क्स क्या होता है जिस जिसमें आप नॉलेज को ग्राफ की मदद से रिप्रेजेंट करते हैं, वो होता है सेमेंटिक नेटवर्क। सेमेंटिक नेटवर्क की डेफिनेशन आप यहाँ से भी यूज़ देख सकते हैं कि सेमेंटिक नेटवर्क जो है वो ग्राफ होते हैं जिसमें, जिसके अंदर नोड्स यूज़ होते हैं। नोड्स जो हैं वो ऑब्जेक्ट को यूज़ कर जो है वो शो करते हैं। ये जितने भी नोड्स हैं ना, ये सारे ऑब्जेक्ट्स आपके पास शो हो रहे हैं, ठीक है। और नोड्स का जो ऑब्जेक्ट के साथ रिलेशनशिप है वो ये एरो की मदद से आपको नज़र आ रहा है। ये एरो जो है आपके रिलेशनशिप को बता रहे हैं। सो सेमेंटिक नेटवर्क क्या है कि आपने ग्राफ के अंदर चीज़ों को रिप्रेजेंट करना है, is a relationship, has a relationship. अब देखें यहाँ पर आपसे ये नहीं पूछा जाएगा, यहाँ पर सेमेंटिक नेटवर्क की डेफिनेशन आ सकती है और उसके बाद सेकंड क्वेश्चन क्या आ सकता है कि आपको स्टेटमेंट दे दी जाएगी, इस तरह स्टेटमेंट लिख दी जाएंगी और फिर आपको उनके अंदर सेमेंटिक जो है वो नेटवर्क बताना होगा कि क्या है इनके अंदर। लाइक सुजुकी है तो आपने रिलेशनशिप को देखा कि सुजुकी इज़ आ कार और कार इज़ अ व्हीकल और व्हीकल ट्रेवल्स बाय रोड, वो रोड की मदद से जाती है, ठीक है। ऑब्जेक्ट्स को आपने क्या किया, उनके नोड्स की मदद से, जो उनके दरमियान का रिलेशनशिप था उनकी मदद से आपने एक स्टेटमेंट को जो है वो सीधा किया या आप कह सकते हैं कि उसको कंप्लीट किया आपने। सो सेमेंटिक नेटवर्क बेसिकली होता क्या है कि आपको जो है वो नॉलेज को रिप्रेजेंट ग्राफ की मदद से करते हैं। एक नॉलेज को रिप्रेजेंट करना ग्राफ की मदद से, उसको आप बोलते हैं सेमेंटिक नेटवर्क। और उस ग्राफ के अंदर क्या होता है, उसके अंदर आपके पास ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ठीक है, और रिलेशनशिप होता है। ऑब्जेक्ट्स और रिलेशनशिप के, यानी ऑब्जेक्ट और रिलेशनशिप के दरमियान काम हो रहा होता है और होता क्या है, ग्राफ पे काम हो रहा होता है। वेरी सिंपल। सो ये एक कंसेप्ट था। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है फ्रेम्स। फ्रेम्स के अंदर क्या होता है, फ्रेम्स में हमने बात की थी कि इसमें एंटिटी हो, यानी आपके पास कुछ स्लॉट्स होती हैं जिस पे आपने काम करना होता है। अब देखिए स्लॉट्स बेसिकली होता क्या है, जिस जो हमने पीछे हमने पढ़ा था ना कि हमने जो जो लेक्चर से अलग करके पढ़ा था कि हमने फ्रेम्स के अंदर स्लॉट्स और फिलर को यूज़ करना होता है। तो स्लॉट्स जो आपके पास होती हैं वो ऑब्जेक्ट्स होते हैं। ये जितने भी आपके पास ऑब्जेक्ट हैं ना, ये आपके स्लॉट्स में आ जाएंगे। और जो फिलर होते हैं वो सारे एट्रीब्यूट्स होते हैं, लाइक ये प्रॉपर्टीज जितनी भी हैं ये फिलर्स हैं आपके पास। स्लॉट्स और फिलर का यूज़ करना होता है डाटा का एक स्ट्रक्चर बनाने के लिए ना, यानी एक Frame बनाने के लिए स्ट्रक्चर को जब आप रिप्रेजेंट करोगे तो आपने उसके अंदर क्या क्या यूज़ करना है, उसके अंदर आपने स्लॉट्स एंड फिलर यूज़ करने हैं। और स्लॉट्स के अंदर आप क्या लिखते हो, आप स्लॉट्स को ऑब्जेक्ट से रिप्रेजेंट करते हो और फिलर जो होते हैं वो आपके पास ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो आपके पास एट्रीब्यूट्स होते हैं। अब देखें आपके पास लाइक जो आपके गोट कह दीजिए या काउ जो है वो एक ऑब्जेक्ट है और उसके जो जितने भी फिलर्स हैं या एट्रीब्यूट्स हैं वो कौन कौन से हैं, वो उसके फोर लेग्स हो गई, ठीक है, उसके हेड, उसके टेल, वो सारी चीज़ें उसके इस प्रॉपर्टीज़ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपने Frame नेम आपने क्या रख दिया, काउ रख दिया और उसकी प्रॉपर्टीज़ में जो है वो सारे उसकी प्रॉपर्टीज़ लिख दी, यानी उसकी जितने भी फिलर थे ना, जितनी भी एट्रीब्यूट्स थे उसके अंदर यहाँ रख दिया आपने। लाइक यहाँ पर एक स्टूडेंट को उठाया गया, आपके Frame नेम जो है वो स्टूडेंट है और उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या क्या हैं ये सारी हैं। सो कोई भी Frame नेम हो आप उसको जो है वो Frame नेम को जो है वो स्लॉट में रख दें, यानी वो आपका ऑब्जेक्ट होता है। जैसे हमने डेटाबेस में डिज़ाइन करने के लिए हम डेटाबेस में देखते थे क्लासेस और ऑब्जेक्ट का कंसेप्ट ये सेम वही है। यहाँ पे भी फ्रेम्स में वही करना है। Frame में आपने सिंपली दो चीज़ों को याद रखना है कि स्लॉट्स और फिलर का यूज़ करते हो। स्लॉट्स क्या होता है आपके पास? स्लॉट्स आपके पास जो होता है वो ऑब्जेक्ट होता है और फिलर्स आपके पास उसकी सारी प्रॉपर्टीज़ होती है। किसी भी चीज़ की प्रॉपर्टीज़ आपके पास हो गई, आपने उसको कहना है फ्रेम्स। उसको फ्रेम्स में वर्क करना आपको आ गया। अब ये फैक्ट्स सेम वही है, फैक्ट्स पे आपने काम कर लिया, लॉजिक्स भी आपने यूज़ कर लिए। लॉजिक में दो तरह की टॉपिक्स आ रहे हैं, एक आ रहा है आपके पास प्रेपोजिशनल लॉजिक आ रहा है और प्रीडिकेट्स कैलकुलस। प्रेपोजिशनल लॉजिक के अंदर आपके पास वही ट्रू एंड फॉल्स वाली टर्म हमने यूज़ करनी होती है, ठीक है। ट्रू, ये देखिए यहाँ पर इफ़ और देन वाली जो कंडीशन है ट्रू और फॉल्स, यानी सॉरी इफ़ देन वाली नहीं करनी, सिर्फ ट्रू और फॉल्स में करनी है। अगर it is raining I carry an umbrella, ठीक है, ट्रू एंड फॉल्स, यानी या तो ट्रू होगी या तो फॉल्स होगी कंडीशन, सिर्फ ट्रू एंड फॉल्स में करनी है। और फिर उसके बाद सेकंड है प्रीडिकेट कैलकुलस, जहाँ पर हमने सिर्फ क्वालिफायर्स को यूज़ करना होता है, वो प्रीडिकेट्स, ठीक है। सो यहाँ पर ये लेक्चर कंप्लीट होता है। उसके बाद आपने जो नेक्स्ट लेक्चर हमने देखना है वो किस पे देखना है, वो हमारा टॉपिक जो है वो यहाँ से स्टार्ट होगा, Reasoning वाला, Reasoning वाला टॉपिक स्टार्ट होगा। होप सो कि आपको लेक्चर की समझ आ गई होगी। एक दफ़ा मैं आपको रिव्यू करवा देती हूँ कि हमने आज क्या क्या इसमें देखा। उसको देखने के लिए सिर्फ आपने इस कंसेप्ट को सामने रखना है जो मैंने आपको बताया है। स्टार्ट में जो हमने मेंशन किया था उसी कंसेप्ट को आप सामने रखें कि आपने क्या क्या काम किया है इसमें। तो देखिए Knowledge Representation की पूरी डेफिनेशन की है, उसका लाइफ साइकिल देखा है और उसमें आपने देखा कि knowledge को रिप्रेजेंट कितनी तरी, कितने तरीक़ों से किया जाता है, वो तरीके आपने सारे देखे आज। सबसे पहले लॉजिक देखा था जिसमें फैक्ट्स आ रहा था, रूल्स देखे थे, सेमेंटिक नेटवर्क देखा है, Frame देखा और script देखे। Script को हमने भी फुल नहीं डिस्कस किया। सो इनको सिंपल अल्फाज में याद रखने के लिए यहाँ इसी ये जो मैंने लिखा है ना इसको आप सामने रख लें। यहाँ देखें लॉजिक के अंदर आपके पास ट्रू और फॉल्स वाला कंसेप्ट है, रूल्स के अंदर आपने इफ और देन वाले अप्लाई करने हैं, सेमेंटिक नेटवर्क के अंदर आपने ग्राफ को यूज़ करना है, फ्रेम्स के अंदर स्लॉट्स एंड फिलर, और script के अंदर पूरे सिस्टम के अंदर एक ही मूवी बना देना, यानी एक पूरा स्केच बनाकर उसको में फिक्स कर देना अपनी Artificial Intelligence, यानी वो मशीन के अंदर पूरा सिस्टम एक बार फिक्स कर देना। सो होप सो कि यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आज के लेक्चर में कुछ समझ नहीं आई तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा, मैं उसको अगेन डिस्कस कर दूंगी नेक्स्ट लेक्चर के साथ। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।